नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, क्या महाराष्ट्र जो है वो भारतीय जनता पार्टी के हाथ से खिसकता जा रहा है? ये सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जिस तरह से महाराष्ट्र के तमाम नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं, वो ये बताते हैं कि महाराष्ट्र में जो NDA है उसमें सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। तारीख है 10 जून 2024 की और दो बयान हैं। एक बयान आता है अजीत पवार की तरफ से। अजीत पवार कहते हैं कि हम NDA का हिस्सा हैं, लेकिन हमारी विचारधारा अलग है, हमें कैबिनेट मंत्री का पद चाहिए, हम राज्य मंत्री का पद स्वीकार नहीं करेंगे। इसके बाद एक बयान आता है एकनाथ शिंदे की पार्टी यानी शिवसेना शिंदे गुट की तरफ से। उसमें यह कहा जाता है कि हमारे सात सांसद हैं और सात सांसदों में हमें एक केंद्रीय मंत्री और एक, एक राज्य मंत्री का पद मिलना चाहिए, लेकिन हमें सिर्फ एक राज्य मंत्री का पद मिला, यह संतोषजनक नहीं है। अब अगर इन दोनों बयानों को आप जोड़कर देखें तो ये दोनों बयान भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़े होते हैं, लेकिन इन बयानों का असर महाराष्ट्र की राजनीति में कितना होगा? दोस्तों, महाराष्ट्र में 288 विधानसभा सीटें हैं। सितंबर से अक्टूबर के बीच यहां विधानसभा चुनाव होना है, लेकिन जिस तरह से महाराष्ट्र लोकसभा चुनाव के नतीजे इंडिया गठबंधन के साथ खड़े नजर आए, इंडिया गठबंधन 30 सीटों पर चुनाव जीत गया, वो बीजेपी के लिए बड़ी टेंशन है। वो बीजेपी जो कांग्रेस मुक्त भारत की बात करती है, वो महाराष्ट्र में कांग्रेस से बहुत पीछे रह गई और कांग्रेस महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। 13 सीटें महाराष्ट्र में कांग्रेस को मिली, जबकि बीजेपी 9 सीटों पर रह गई। अब इस पूरे समीकरण को समझने के लिए हमने तमाम राजनीतिक विश्लेषकों से, महाराष्ट्र को समझने वाले तमाम पत्रकारों से बातचीत की। उनकी बातचीत में जो बात निकलकर सामने आई, अगर आप एक लोकसभा सीट को 6 विधानसभा सीटों के बराबर रख लें या 5 के बराबर ही रख लें, तो यह आंकड़ा 150 पहुंच जाता है और महाराष्ट्र में बहुमत है 145 सीटों पर। महाराष्ट्र में नतीजे आने के बाद कुछ पत्रकारों ने जब लोगों से बात की, अपने सर्वे करने की कोशिश की, तो यह पता चला कि इंडिया गठबंधन आज की तारीख में महाराष्ट्र में 180 सीटों पर बेहद मजबूत है, यानी महाराष्ट्र का किला बीजेपी के हाथ से निकल सकता है। महाराष्ट्र में बीजेपी को और उसका जो पूरा सहयोगी दलों का एक संगठन है, उनको कैसे हार मिली? महाराष्ट्र में बीजेपी ने, या यूं कह लीजिए कि प्रधानमंत्री narendra modi ने एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की, असली शिवसेना, नकली शिवसेना, असली ncp और नकली ncp।
लेकिन इस नैरेटिव में प्रधानमंत्री narendra modi और बीजेपी बुरी तरह से फेल हो गए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बयान और बता देता हूं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने बड़ी बात कह दी है। एकनाथ शिंदे ने कहा है कि 400 पार का जो नारा था, जो narendra modi ने दिया था, उस नारे ने हमारा नुकसान कर दिया। यानी narendra modi मंच से चिल्ला चिल्ला कर सदन में खड़े होकर बोलते रहे कि NDA 400 पार करेगा, लेकिन एकनाथ शिंदे कह रहे हैं उसी नारे ने नुकसान करा दिया, क्योंकि लोगों के दिल में यह बात बैठ गई कि अगर 400 सीटें मिल गईं NDA को तो ये संविधान में बदलाव कर देंगे, और इसी वजह से महाराष्ट्र में हमारी हार हो गई। दोस्तों, ये बयान बेहद अहम है और ऐसे वक्त में अहम है जब NDA को महाराष्ट्र में हार मिली है और अगले कुछ महीनों में महाराष्ट्र में विधानसभा का चुनाव होना है। हमने सियासी जानकारों से यह समझने की कोशिश की कि आखिर महाराष्ट्र में चल क्या कुछ रहा है, तो जो बात पता चली वो ये कि महाराष्ट्र में आज की तारीख में सबसे मजबूत नेता के तौर पर अगर कोई उभरा है तो वो नाम उद्धव ठाकरे का है। और उद्धव ठाकरे इंडिया गठबंधन के एक मजबूत घटक दल है, उनके साथ शरद पवार भी हैं। अब अजीत पवार जिस तरह से नाराज हैं तो भारतीय जनता पार्टी उनको मनाने के मूड में बहुत ज्यादा दिखती नहीं, क्योंकि अजीत पवार के पास सिर्फ एक सांसद है लोकसभा में, तो अजीत पवार को बहुत कुछ देने की इच्छा में भी भारतीय जनता पार्टी नहीं है। बीजेपी को लगता है कि अजीत पवार को ज्यादा संतुष्ट करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों, लेकिन अगर यही अजीत पवार टूटकर एक बार फिर से शरद पवार के साथ जाकर खड़े हो गए, यानी अपनी पार्टी के जिसके दो टुकड़े हुए उस पार्टी को एकजुट कर ले गए, शरद पवार के साथ खड़े हो गए, तो ये भारतीय जनता पार्टी को कम से कम 40 से 45 विधानसभा सीटों पर नुकसान करेगा। अजीत पवार को यह नुकसान इसलिए भी समझ में आ रहा है क्योंकि उनकी पत्नी को बारामती की सीट पर हार मिली, सुप्रिया सुले से वो चुनाव हार गई। इसके पीछे अजीत पवार वजह मानते हैं क्योंकि अल्पसंख्यक वोट उनके गठबंधन के साथ नहीं गया। यानी महाराष्ट्र की राजनीति में उठापटक जबरदस्त हो रही है। महाराष्ट्र में जो बीजेपी है वो अजीत पवार के साथ है, वो एकनाथ शिंदे के साथ है, वो रामदास अठावले के साथ है, तमाम दलों से गठबंधन है। लेकिन आप देखिए जिस तरह से देवेंद्र फडणवीस ने चुनाव में मिली हार की जिम्मेदारी खुद लेते हुए इस्तीफे की पेशकश कर डाली, यानी बाकी सहयोगी दलों को कहीं से भी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया, किसी तरह का संवाद नहीं हुआ। और कोई बड़ी बात नहीं कि चुनाव आते आते NDA का ये कुनबा महाराष्ट्र में बिखर जाए, क्योंकि एकनाथ शिंदे भी नाराज हैं, अजीत पवार भी नाराज हैं।
अजीत पवार ने तो शरद पवार की तारीफ भी कर दी है, उनकी विचारधारा की तारीफ कर दी है और यह भी कह दिया कि शरद पवार ने ncp को बहुत अच्छी तरह से चलाया है। बयानों के संकेतों को समझिए। बयानों के संकेत ये हैं कि महाराष्ट्र की राजनीति आने वाले वक्त में बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहने वाली है और बहुत नए तरीके से महाराष्ट्र में बदलाव देखने को मिल सकते हैं। महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी ने जो कोशिशें की थी वो सारी कोशिशें लोकसभा चुनाव के लिए तो थी ही, वो कोशिशें विधानसभा चुनाव में खुद को और मजबूत करने की भी थी। लेकिन अगर सहयोगी दल नाराज हो गए तो महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी का यह सपना भी टूट सकता है।